deepak me phool बनने के बाद उसकी जो अलग-अलग आकृतियां होती हैं उनका अलग-अलग अर्थ क्यों होता है, इस बारे में बहुत सारे मेरी पुरानी वीडियो में आप सभी के कमेंट्स आते हैं। तो क्या इनका संकेत है, क्या इनका अर्थ है और हर बार इनका अलग-अलग अर्थ क्यों हो जाता है, तो विस्तार से आज वीडियो में यही जानकारी आप सभी को मिलने वाली है। हर हर महादेव, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? माता रानी आपके घर परिवार पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखे, ऐसी भगवान से प्रार्थना है, माता रानी से प्रार्थना है। ऐसे में आप सभी ने जब देखा होगा, जब आप दीपक प्रज्वलित करते हैं सुबह शाम अपनी इच्छा अनुसार, कई व्यक्ति तो अलग-अलग स्थानों पर दीपक प्रज्वलित करते हैं, पितरों के नाम का अलग से, बेलपत्री, भगवान शिव जैसी उनकी इच्छा, मटका, परिंडा इत्यादि के पास भी अपनी अपनी इच्छा है, अपनी अपनी श्रद्धा भावनाएं हैं, तो उसी के अनुसार भगवान भी उन्हें फल देते हैं और उसका अलग-अलग अर्थ देते हैं। जब आप दीपक प्रज्वलित करते हैं सच्चे भाव सच्चे मन से, तो उसमें आपने देखा होगा लौ जब दीपक में आपने अलग-अलग आकृतियां एक जो उसके अंदर देखा होगा कि आप एक अलग सी आकृति देखेंगे, कभी देखेंगे उसमें दिल का सा, जो हार्ट का सा आकार बना हुआ है, दिल जिसे कहा जाता है, कभी श्री कृष्णा की मुरली बनी है, कभी माता रानी के नेत्र रूप में आए हुए हैं, कभी जो है उसमें भगवान शिव शंकर का डमरू और चंद्रमा का सा स्वरूप बना है, अलग-अलग। कभी कभी तो गणेश जी महाराज साक्षात उसमें, माता रानी साक्षात उसमें दर्शन देती हैं, भोले बाबा जिनके जो इष्ट हैं या पितृ हैं वह अलग-अलग दक्षिण दिशा की ओर उसमें जो है दीपक में फूल बनने लगता है। तो इनका अलग-अलग अर्थ होता है। जैसे कि दक्षिण दिशा की ओर फूल बन रहा है तो इसका साफ सुथरा सा अर्थ है, पहले ही सभी के लिए निश्चित स्थान निर्धारित किया गया है। जैसे कि दक्षिण दिशा पितरों के लिए निर्धारित की गई है, अगर दक्षिण दिशा की ओर फूल बन रहा है तो इसका सीधा सा संबंध है कि यह पितरों के दर्शन का संकेत है। पितृ कई बार स्वप्न के माध्यम से हम सभी को अपने होने का सुखद अनुभव कराते हैं, कभी-कभी उस स्वप्न में भी अलग-अलग उसका अर्थ निकलता है। तो वही दीपक में भी वह अलग-अलग तरह से दक्षिण दिशा की ओर अपना मुख कर रहे हैं या दीपक में दक्षिण दिशा की ओर फूल बन रहा है, तो यह पितरों की कृपा के संकेत है। पितृ कहीं ना कहीं आपसे प्रसन्न है, कुछ ना कुछ वह आपसे कहना चाहते हैं, इसका यह अर्थ होता है। भगवान शिवशंकर का डमरू या उनका त्रिशूल या उनके नेत्र इत्यादि बनकर आ रहे हैं तो कहने का अर्थ है आप महादेव को जल चढ़ाते हैं या उनका नाम लेते हैं, सोमवार के दिन उनकी विशेष आराधना करते हैं, या कई लोग जो भी सोमवार के व्रत करते हैं या कुछ भी उनके नाम मंत्रों का जाप करते हैं, तो भोले बाबा तो भोली भाली भक्ति से और आपके सत्कर्मों से प्रसन्न होकर वह भोले बाबा के स्वरूप के रूप में हमें दिख जाता है। तो ऐसे में अलग-अलग आकृतियों का अपना अलग एक महत्व है, एक अलग अर्थ है, और इसका हर बार अर्थ अलग इसलिए हो जाता है कि जब आप सुकर्म करते हैं तो देवी देवता उसी के अनुसार एक जैसे स्वरूप में न आते हुए कभी-कभी वह अलग-अलग स्वरूपों में भी अपने भक्त को दर्शन देते हैं। कहीं ना कहीं हम जब सूर्य नारायण भगवान को जल समर्पित करते हैं तो उनका नाम लेते हैं, पितरों का ध्यान करते हैं, अपने इष्ट माता रानी का भी ध्यान कर लेते हैं, श्री कृष्णा के भक्त एकादशी के दिन उनका ध्यान कर लेते हैं। कहने का अर्थ है हम जो है सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हैं। सब गृहस्थ जन को तो शास्त्रों में वर्णन है कि प्रत्येक सभी देवी देवताओं का स्मरण करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए। हालांकि इष्ट हमेशा एक होने चाहिए, परंतु सभी देवी देवताओं का ध्यान भी करना चाहिए, उन्हें स्मरण भी करना चाहिए, उनके नाम के कर्म भी करते रहने चाहिए। इन्हीं के फलस्वरूप जो आप दैनिक पूजा पाठ के साथ साथ आप जो दैनिक जीवन में सत्कर्म कर रहे हैं, अपनी गृहस्थ जिम्मेदारियों को बहुत अच्छे से निभा रहे हैं, सामाजिक जिम्मेदारियों को बहुत अच्छी तरह से निभा रहे हैं और धार्मिक अपने सत्कर्मों को निभा रहे हैं, तो उसी के फलस्वरूप देवी देवता अलग-अलग तरह से आपको दर्शन देते हैं। सपने में भी आपने देखा होगा हमेशा एक ही देवता दिखे यह सही नहीं है, हमेशा आपने देखा होगा बहुत अलग-अलग देवी देवता दिखते हैं। तो ठीक इसका यही अर्थ होता है कि देवी देवताओं को प्रदर्शित करने के लिए भी अलग-अलग उनकी आकृतियां उकेरी जाती हैं, उन्हें अलग-अलग तरह से स्वरूप में प्रदर्शित किया जाता है। तो ठीक इसका यही अर्थ होता है। जब आपको लगे कि अलग-अलग आकृतियां हर बार अलग-अलग बन रही हैं तो यह काफ़ी सही है, काफ़ी शुभ है। कहीं ना कहीं हम तो कुछ चीज़ों को समझने में अनभिज्ञ हैं, न हम में इतना ज्ञान है, जहाँ तक ज्ञान है उसी के अनुसार हम सभी इन चीज़ों को समझ पाते हैं। हम सब तो अज्ञान जन है। प्रभु किस रूप में किस तरह से भक्त की परीक्षा लें, किस तरह से परीक्षा लें, ऐसा कोई नहीं जान सकता और कोई नहीं इतना विद्वान जन है। तो प्रभु जाने और प्रभु की लीलाएं जाने, उनके कार्य जाने, वह किस रूप में किस तरह से अपने भक्त को दर्शन देंगे, किस तरह से उनकी परीक्षा लेंगे, यह भगवान जाने और उनके कर्म जाने। बस हमें तो अपना जो दैनिक कर्म है, पूजा पाठ या रोज की जो भक्ति है या रोज के अपने सत्कर्म है, अपने दैनिक कर्म है, वह सच्चे भाव सच्चे मन से करने हैं। इस तरह से यह जानकारी थी, कैसी लगी बताइएगा जरूर कमेंट्स बॉक्स में। जय माता दी लिखना ना भूलें। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। राधे राधे।